भारत जैसे देश में पैसा एक मूलभूत आवश्यकता है, ये मुझे आपको बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस देश में कदम कदम पर पैसों की ज़रूरत पड़ती है, हम सभी जानते हैं। आपके हाथों में जब नोट होता है तो आपके दिमाग में ये सवाल तो आते ही होंगे कि नोट किस कागज़ से बनते हैं, कैसे छपते हैं, कहाँ छपते हैं और ख़राब नोटों का क्या होता है। और यह सवाल भी आपके जहन में आता ही होगा कि यह पैसा कैसे हम सभी तक पहुँचता है। सभी जवाब आपको मिलेंगे हमारे इस वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार, मेरा नाम हेमंत त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल NEXT9NEWS। पहला सवाल है, नोट का पेपर कहाँ से आता है? जिस पेपर से नोट तैयार किए जाते हैं ये पेपर अमेरिका, फ्रांस और स्वीडन से आता है। भारत में नोट छापने का पेपर होशंगाबाद से मंगवाया जाता है। जिन पेपर से ये नोट बनाए जाते हैं वो पेपर कॉटन से तैयार किया जाता है। अगला सवाल उठता है कि नोट छापने की मशीन कहाँ-कहाँ है? पैसे छापने की मशीन मध्य प्रदेश के देवास, मैसूर, सालबोनी और नासिक में है। देवास में नोट की स्याही तैयार की जाती है और यहाँ पर 10, 50 और 500 के नोट छापे जाते हैं। मैसूर में 2000 के नोट छापे जाते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि मध्य प्रदेश के देवास में एक साल में दो सौ पैंसठ करोड़ नोट छापे जाते हैं। इसके साथ ही हमारे देश में एक पेपर मिल, चार बैंक नोट प्रेस और चार टकसाल मिल हैं। टकसाल मिल देश के चार शहरों में है, जिसमें मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा शामिल हैं। Indian Currency में जिस खास स्याही का इस्तेमाल होता है वो सिक्किम और मध्य प्रदेश के देवास में तैयार की जाती है। नोट सैमटॉन और एंटापू मशीन में डाला जाता है, फिर सही और ख़राब नोटों को अलग-अलग किया जाता है और उसके बाद की प्रक्रिया होती है सही नोटों पर नंबर डाला जाना। नंबर डालने के बाद एक-एक नोट को सही से चेक किया जाता है। खराब और कटे-फटे नोट बैंक में जमा किए जाते हैं। उसके बाद उन्हें मुख्य कार्यालय भेजा जाता है। उसके बाद उन खराब नोटों की जगह नए नोट छापे जाते हैं। एक सवाल आपके दिमाग में ये भी आता होगा कि भारत जैसे बड़े शहर में नोट कोने-कोने तक कैसे पहुंच जाते हैं। आपको बता दें, भारतीय रिजर्व बैंक के पूरे देश में 18 ऑफिस हैं। ये नोट पहले रिजर्व बैंक के ऑफिस में आते हैं, उसके बाद ये नोट लोकल बैंक्स में पहुंचा दिए जाते हैं। इस तरह से ये नोट एक-एक व्यक्ति तक पहुंच जाते हैं। हमारी इस खास रिपोर्ट में अभी के लिए सिर्फ इतना ही। आगे भी ऐसी खबरों को पाने के लिए देखते रहें हमारा चैनल NEXT9NEWS। धन्यवाद।